हेलो एनिमे लवर्स, स्वागत है आपका वाईपर एनिमे एक्स्प्लेंड चैनल पर और आज हम देखेंगे मैशले मैजिक एंड मसल के एपिसोड नमबर 9 को अगर आपने इसके फिछले एपिसोड वाले वीडियोज अब तक नहीं देखें हैं उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो चलिए जानते हैं आगे की कहानी को बिना किसी देरी के अब तक हमने देखा था कि लेमन भी पपेट बनकर लैंग डॉर्म की तरफ जाने लगती है मैश और उसके दोस्त उसे बचाने लेमन के पीछे जाते हैं तो उनका सामना मागिया लुपुस के जादूगरों से होता है अब लैंस और विर्थ के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है और लैंस उस पर अपना सबसे पहला हमला ग्रेवियोल अटैक से करता है पर विर्थ बड़ी चालाकी से अपने मड मैजिक का इस्तमाल करके जमीन के अंदर चला जाता है जिसके बाद वो अपने बहुत सारे कलोन्स बना कर लैंस पर हमला करता है पर लैंस अपने ग्रेविटी मैजिक से उन सब को कुचल देता है जिससे कि हमें पता चलता है कि वो सभी नकली थे जिने विर्थ ने कीचर से बनाया था अब लेंस पूरे फील्ड में अपने ग्रैवियोल मैजिक का इस्तमाल करने की सोचता है पर जैसे ही वो अपनी स्टिक उपर उठाता है तब वो देखता है कि उसके पैर तो कीचर में धस रहे थे इस मौके का फायदा उठा कर विर्थ लेंस पर मड़ बॉल्स से हमला करने लगता है जिससे कि लेंस की बहुत बुरी हालत हो जाती है लेंस की ऐसी हालत देखकर विर्थ हसने लगता है और उसे मागिया लुपुस के लो रैंकिंग मेंबर में शामिल होने के लिए कहता है विर्थ लेंस को ये भी बताता है कि उसमें स्किल्स की कोई कमी नहीं है लेकिन वो जिस ग्रूप में है उसकी वज़े से लेंस ग्रो नहीं कर पा रहा है विर्थ लेंस को ये भी बताता है कि अगर वो मागिया लुपुस में शामिल होगा तो वो और भी जादा पावर्फुल बन जाएगा लेकिन अगर वो एल्डर डॉर्म में रहा तो वो हमेशा कमजोर ही रहेगा विर्थ की बाते सुनकर लेंस बहुत गुसा होता है और वो उसे जवाब देता है कि कोई भी मैजीशियन अपने एनवार्मेंट की वज़े से पावर्फुल नहीं होता बलकि अपनी स्किल्स की वज़े से पावर्फुल होता है और उसकी नजर में विर्थ सिर्फ एक सेकंड रेट है इसके बाद लेंस फिर से विर्थ पर अपने ग्रेवियॉल मैजीक से हमला करता है लेकिन विर्थ फिर से मड मैजीक का इस्तमाल करके बच जाता है पर लेंस भी बहुत ज़ादा चालाग था और वो कई सारे स्टोन्स विर्थ की तरफ फैकने लगता है जिससे की उसे बहुत ज़ादा चोटा जाती है और विर्थ समझ जाता है कि लेंस एक तगड़ा ओपोनेंट है विर्थ अपनी पॉकेट से एक लिक्विड सल्यूशन बाहर निकालता है और लेंस को बताता है कि ये दूसरे स्टूडेंट से एक्स्ट्रैक्ट किया गया है जिसके बाद वो उस सल्यूशन को पी जाता है और उसकी पावर लेवल्स इनहेंस हो जाती है तभी उसके पीछे मड से बना हुआ एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर आ जाता है जिसे विर्थ कंट्रोल कर रहा था वो लेंस को बताता है कि ये सेकेंट मडोरो मैजिक है और इसका इस्तमाल बहुत ही कम डबल लाइनर्स वाले जादूगर ही कर पाते हैं अभी विर्थ अपने पास्ट को याद करने लगता है कि कैसे बचपन से उसे सिखाया गया था कि मैजिक ही सब कुछ है और इस दुनिया में सिर्फ पावरफुल मैजिशेंस ही रह सकते हैं इसलिए उसने अपनी पूरी जिंदगी खुद को इंप्रूफ करने में लगा दी अब विर्थ उस मड मॉन्स्टर को लेंस पर अटेक करने के लिए कहता है लेकिन लेंस उसके अटेक को डॉज करता है लेंस विर्थ से कहता है कि मेरे दोस्त भले ही किसी काम के नहीं लेकिन उनकी इंसल्ट करने का हक सिर्फ मेरा है और ऐसा कहकर वो बड़े ही घुसे में अपने ग्रैवियोल सेकेंड्स टॉर्चर पोल मैजिक को यूज करता है जिससे कि उस मॉन्स्टर के चारो तरफ ग्रैवि क्योंकि उसे पता चल चुका था कि लेंस भी सेकेंड्स लेवल का मैजिक इस्तिमाल कर सकता है लेंस ने विर्थ के सबसे स्ट्रॉंगेस्ट मैजिक स्पेल को भी तोड़ दिया था इसलिए अब विर्थ काफी जादा हैरान हो चुका था अब विर्थ वापिस अपने पास् प्रभी हुई मिली, जो शायद उसी की है, और वो उस बुक को विर्थ को देता है, लेंस उसे बताता है कि उसकी फैमिली भी बिल्कुल एसी ही है, जो किसी भी इंसान को उसके सोशल स्टेटस और मैजिक से जज़ करती थी, और यहाँ पर लेंस को पता चल चुका था, कि उसे और विर्थ को एक ही तरीके से पाला गया है दरसल लेंस को विर्थ का बोलने और बिहेव करने का तरीका पसंद नहीं था लेकिन फिर भी वो उसकी रिस्पेक्ट करते हुए वहां से चला जाता है दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एबिस और मैशले के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है जहां पर मैशले बड़ी तेजी से एबिस को पंच करता है लेकिन एबिस भी कुछ कम नहीं था और वो भी काफी जादा स्पीड से मैशले को वापिस मारता है जिससे कि मैशले बुरी तरह से घायल हो चुका था एबिस मैशले को बताता है कि वो उसके सामने नहीं टिक पाएगा लेकिन मैश इस बात को सीरियसली नहीं लेता और आगे फाइट करने लगता है मैशले की हिम्मत देखकर एबिस बहुत जादा सरप्राइज हो जाता है और कहने लगता है कि मैशले अपनी फैमिली के साथ पीसफुली रहना चाहता है इसलिए वो कोई भी खत्रा उठा सकता है लेकिन वो बिल्कुल भी लकी नहीं होना चाहिए था अब मैशले को एक डिवाइस दिखाता है जिसके अंदर लेमन कैट थी और वो मैशले को बताता है कि इस डिवाइस के अंदर लेमन की सारी पावर्स एब्जॉर्ब हो रही है और आने वाले 30 मिनट में वो पूरी तरह से पावरलेस हो जाएगी और उसके face के उपर से वो mark भी हट जाएगा जिससे वो एक normal human बन जाएगी मैशले अपने दोस्त को बचाने के लिए Abyss से लड़ने के लिए कहता है जिसके बाद Abyss के अंदर से बहुत सारे arrows निकलते हैं और वो उन पर बैट कर मैशले के उपर attack करने लगता है Abyss की speed इतनी जादा थी कि मैशले भी उसे देख नहीं पा रहा था और तभी Abyss मौके का फायदा उठा कर अपनी तलवार मैशले के पेट में गुसा देता है जिससे कि मैश पूरी तरह से जखमी हो जाता है लेकिन जब वो उस तलवार को बाहर निकालने लगता है तो वो बाहर ही नहीं आ रही थी क्योंकि मैश ने उस तलवार को अपने Abyss के muscles से tightly पकड़ लिया था और अब वो Abyss को पकड़ कर इतनी जोर से पंच करता है कि उससे Abyss का face mask तूट जाता है और finally मैश ने पहली बार Abyss का real चेहरा देख लिया था दरसल Abyss की दोनों आखें अलग-अलग थी और मैश ले उससे सवाल करता है कि तुम्हारी एक आख लाल क्यों है जिसके जवाब में Abyss बताता है कि उसकी एक आख को devil eye कहा जाता है और वो जिसे भी देखता है उस जादूगर के सारे magic powers कुछ समय के लिए disable हो जाते हैं इसलिए सभी लोग उससे डड़ते थे ये सब सुनकर मैश काफी जादा दुखी हो जाता है और Abyss को बताता है कि वो अपने devil eye का इस्तेमाल उस पर कभी नहीं कर पाएगा क्योंकि मैशले के पास तो magic है ही नहीं पर Abyss उसे कहता है कि कोई बात नहीं क्योंकि दूसरे magic users के लिए उसकी आँख किसी श्राप से कम नहीं है इसलिए वो कह रहा था कि मैशले और वो same है क्योंकि दोनों को ही ये दुनिया hate करती है और अब इसके बाद Abyss अपने second magic power से दोनों के आसपास एक force field create कर देता है जिसके उपर कई सारे arrows और निशान थे Abyss उन arrows पर बैटकर मैशले पर attack करने लगता है पर मैशले जब उसे punch करने वाला होता है तब वो notice करता है कि उसकी speed तो काफी ज़ादा कम हो चुकी है जिसके बाद Abyss उसे बताता है कि इस force field के अंदर मैशले की सारी speed Abyss को मिल जाएगी जिससे की वो और भी ज़ादा ताकतवर हो जाएगा इसी के साथ Abyss एक के बाद एक लगातार मैशले के उपर attack करते जा रहा था और मैशले भी उन सब को सेहन करके बहुत जखमी हो चुका था पर मैशले भी कुछ कम नहीं था और वो जमीन पर एक जोड़दार punch मारता है जिससे की पूरी जमीन तूटने लगती है और Abyss का balance बिगर जाता है मैशले को अब मौका मिल चुका था इसलिए वो Abyss के उपर punch मार के उसकी तलवार तोड़ देता है Abyss को समझ आ चुका था कि मैश बहुत ज़ादा चालाग है इसलिए वो वहाँ से भागने की कोशिश करता है पर मैश उसके पैर पर अपना पैर रख कर उसे वहीं रोक लेता है और अब मैश अपने सभी muscles tight करके उसे इतने जोर से punch करता है कि उससे वो अपनी ही बनाई हुई force field तोड़ कर बाहर जाकर गिरता है और अब इसकी वज़े से मैशले की speed फिर से normal हो जाती है एबिस को काफी जादा regret feel हो रहा था क्योंकि वो मैशले से हार चुका था लेकिन वो लगातार मैशले पर वापिस हमला करने लगता है लेकिन मैशले उसकी अच्छे से धुलाई करता है और आखिर में उसे उठा कर जोर से जमीन पर पटक देता है और फाइनली एबिस ने अपनी हार मान ली थी एबिस सोचने लगता है कि उसके पेरेंट्स ने बचपन से उससे नफरत की और उसे basement में lock करके रखा क्योंकि कोई भी उसकी devil eye नहीं देखना चाहता था एक बार तो उसके पेरेंट्स ने उसे मारने की भी कोशिश की थी एबिस आगे बताता है कि पूरी दुनिया उसको hate करती है और किसी ने किसी दिन मैशले भी उसे जरूर hate करने लगेगा लेकिन मैशले बड़े ही normal तरीके से एबिस को बताता है कि ऐसा नहीं है और वो दोनों दोस्त बन सकते हैं फिर भी एबिस अपने डेविल आई की वज़े से परेशान था इसलिए वो मैशले को मना करता है और उसे बस एक आखरी एड़वाइस देता है कि आगे चलकर वो एबिस से बिलकुल ना लड़े क्योंकि लास्ट टाइम जब मैशले एबिस से मिला था तब उसने अपनी नॉर्मल पावर ही दिखाई थी लेकिन एबिस हद से जादा ताकतवर है यहीं पर मैशले एबिस को रोकते हुए कहता है कि एड़वाइस देने के लिए थैंक यू पर वो एबिस से जरूर लड़कर रहेगा वो भी अपने फ्रेंड्स के लिए इसके बाद मैश वहाँ से जाने लगता है और जाते जाते एबिस से कहता है कि मेरा एटिट्यूड तुम्हारी तरफ कभी नहीं बदलेगा और मैं हमेशा तुम्हें अपना दोस्त ही मानूँगा क्योंकि यही उसके डैड ने उसे सिखाया है वो ये भी बताता है कि नेक्स टाइम जब वो फिर से मिलेंगे तब साथ में क्रीम पफ जरूर खाएंगे इसके बाद मैश ले आगे बढ़ जाता है और ये एपिसोड यही पर खत्म हो जाता है तो दोस्तों क्या आप मैश एबल को भी हरा देगा जानने के लिए अगला एपिसोड जरूर देखें बाकि वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और अगर आप हमारे चैनल वाइपर एनिमे एकस्प्लेंड पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबाईए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में शुक्रिया